अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज की वीडियो लेक्चर में हम एक पेपर का सलूशन देखने लगे हैं और हमारे पास पेपर जो है वो गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी फैसलाबाद का है, यानी कि जी सी GCUF का है, ठीक है, यूनिवर्सिटी ऑफ फैसलाबाद का है। और इस ये कौन सा पेपर हमारे पास एक्सटर्नल सेमेस्टर एग्जामिनेशन है, स्प्रिंग सेमेस्टर है, सेमेस्टर है आपके पास 2021 से 2022 तक, यानी कि 2021 का बेसिकली पेपर है, एट्थ सेमेस्टर का, ठीक है। एट्थ इस आ, पेपर में हमने जो पेपर हमारे पास कौन सा है, Numerical Analysis 2 का है। Numerical Analysis 2 के पेपर में आ, हमने सारे के सारे आ, जितने भी MCQs हैं हमने उन MCQs को डिस्कस करना है। बेसिकली आज की वीडियो लेक्चर में हम MCQs का सोल्यूशन देखने लगे हैं जो आपके पास इस पेपर का ऑब्जेक्टिव पार्ट है, ठीक है। हम इसका सोल्यूशन देखेंगे। जैसे कि आपको पता है कि जीसी यूनिवर्सिटी के जो स्टूडेंट्स हैं BS 8 semester के, उनके एग्ज़ाम्स बहुत ज़्यादा करीब हैं और उनके पेपर होने वाले हैं, तो स्टूडेंट्स को बहुत ज़्यादा ज़रूरत है MCQs की भी और पेपर्स के सोल्यूशन के लिए की भी। तो आपने क्या करना है, ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स को शेयर करना है ताकि सबको पेपर्स के सोल्यूशन मिल सके। उसके अलावा अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक किया करें और अपना फीडबैक मस्त दें। और उसके अलावा अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको हर लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिले। लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन से आपको क्या फ़ायदा होगा कि आपको जो है यानी कि आपको हर वीडियो की अपडेट मिलने के लिए आप चैनल सब्सक्राइब करें ताकि जितने भी हम पेपर्स का सोल्यूशन अपलोड करें एट सेमेस्टर के लिए तो आपको उन पेपर्स के सोल्यूशन मिल सकें आसानी से और आप का कोई भी पेपर मिस ना हो जिससे आपका पेपर ख़राब हो। क्योंकि आपका पेपर अगर ये वाले सोल्यूशन जो है मिस होते हैं तो क्योंकि यहाँ से पेपर जो है वो काफ़ी हद तक रिपीट होता है, MCQs वगैरह रिपीट होते हैं, बाकी आपका जो सब्जेक्टिव पार्ट होता है वो भी रिपीट होता है, तो ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं स्टूडेंट्स के लिए। तो इसलिए हम इनकी वीडियो लेक्चर बनाते हैं और इसीलिए हमें इन पेपर्स की डिमांड भी होती है। तो उसके अलावा आप चाहते हैं कोई भी लेक्चर मिस ना हो सके, उसके लिए आप बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको हर लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन भी मिलता रहे। तो हम स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो लेक्चर। आज के वीडियो लेक्चर में हमारे पास कुछ MCQs हैं, बेसिकली 20 MCQs हैं जिनको हमने डिस्कस करना है। तो फर्स्ट MCQs हमारे पास है, in numerical integration to get better result we select N as. अगर आपने Numerical इंटीग्रेशन में बेस्ट बेटर रिजल्ट आपको चाहिए तो एन को आप क्या सिलेक्ट करोगे, एन को आप ऑड सिलेक्ट करोगे, यानी कि ऑप्शन नंबर ए क्या है, करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट हमारे पास MCQ नंबर 2 है, by Simpson rule value of integral 0 to 10 three x square d x will be. आपके पास इस इंटीग्रल की वैल्यू क्या होगी सिम्पसन रूल के अकॉर्डिंग, तो इसकी वैल्यू आपके पास 1000 होगी, यानी कि 1000 होगी। ऑप्शन नंबर बी क्या है, करेक्ट ऑप्शन है। MCQ number 2 option number B क्या है, करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट हमारे पास MCQ नंबर 3 है, इफ इंटीग्रल एक्स नॉट से x one f of x d x equal किसकी है, h over two f of x naught plus f of x one.
Then how many points trapezoidal rule, trapezoidal rule में कितने पॉइंट्स होंगे? तो थ्री पॉइंट्स होंगे बेसिकली, यानी कि ऑप्शन नंबर बी क्या है, करेक्ट ऑप्शन है। इसी तरह से हमारे पास एम सी क्यू नंबर फोर है, how many interval will be used in definite integral. Definite integral में कितने इंटरवल्स यूज़ होते हैं, तो आप इसको खुद सॉल्व करेंगे। नेक्स्ट हमारे पास एम सी क्यूज नंबर फाइव है, कैलकुलेट करते हैं। सिर्फ हमारे पास एक एम सी क्यूज़ का uh, जो सोल्यूशन है मैंने आपके लिए छोड़ा है, जो कि एम सी क्यूज़ नंबर फोर है। बाकी सारे के सारे ट्वेंटी के ट्वेंटी एम सी क्यूज़ का सोल्यूशन आपको प्रोवाइड किया जाएगा। तो एम सी क्यूज़ नंबर फाइव है, कैलकुलेट करते हैं x five when x naught equal है जीरो के और एच इक्वल है जीरो पॉइंट जीरो फाइव के। तो आपने एक्स फाइव कैलकुलेट करना है, तो एक्स फाइव आपके पास क्या आएगा, जीरो पॉइंट टू फाइव आएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी क्या है, करेक्ट ऑप्शन है। M C Qs number five option number B क्या है, करेक्ट ऑप्शन है। तो देखिए स्टूडेंट्स, नेक्स्ट हमारे पास एम सी क्यू नंबर सिक्स है, the approximate value are zero point eight four seven three zero eight six. आपने इसकी अप्रोक्सीमेट वैल्यू, ये आपके पास अप्रोक्सीमेट वैल्यू आपको गिवन है and the exact value, exact वाले आपके पास गिवन है zero point eight four five seven nine three six. आपने एब्सोल्यूट एरर फाइंड करना है। एब्सोल्यूट एरर आपने किस तरह से फाइंड करना है? एब्सोल्यूट एरर फाइंड करने के लिए आप एब्सोल्यूट एरर का फॉर्मूला लगाएंगे और फार्मूला लगाएंगे तो आपके पास आंसर आएगा ऑप्शन नंबर सी वाला, यानी कि zero point zero zero one five one five, यानी कि एब्सोल्यूट एरर कितना है zero point zero zero one five one five. तो आपके पास M C Q number six option number C क्या है, करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट हमारे पास M C Q number seven है, every polynomial equation of nth degree has dash root. कोई भी आपके पास पोलिनोमियल इक्वेशन हो, उसकी डिग्री अगर आपके पास एन एथ डिग्री हो तो उसके कितने रूट होंगे, उसके हमेशा हमारे पास रूट होंगे एन माइनस वन, ठीक है, एन माइनस वन रूट होंगे, यानी कि M C Q number seven option number A क्या है, करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट हमारे पास M C Q number eight है, the symbol used for shift operator. Shift operator के लिए कौन सा सिंबल यूज़ किया जाता है, एच, डी, ई या नन ऑफ these. तो आपके पास कोई भी इनमें से हमने बताना है कि शिफ्टिंग शिफ्ट ऑपरेटर के लिए हम कौन सा सिंबल यूज़ करते हैं, तो वो आपके पास ई है, ठीक है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी क्या है, करेक्ट ऑप्शन है, यानी कि आप शिफ्ट ऑपरेटर के लिए ई सिंबल यूज़ करते हैं, जो कि ऑप्शन नंबर सी में है था, सी में था, यानी कि M C Q number eight option number C क्या है, करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट हमारे पास M C Q number nine है, applied modified Euler's method on y prime equal किसके एक्स प्लस वाई और y of zero equal to one and h of zero eight h equal किसकी है जीरो पॉइंट वन की। कैलकुलेट करना है y of zero point three, ठीक है, आपने इसको कैलकुलेट करना है मॉडिफाइड मॉडिफाइड आयलर्स मेथड लगाते हुए। तो जब आप मॉडिफाइड आयलर्स मेथड लगाएंगे और आपने y of zero three find करना है तो उसकी वैल्यू आपके पास आएगी one point three nine eight five, यानी कि ऑप्शन नंबर ए आएगी। तो M C Q number nine option number A क्या है, करेक्ट ऑप्शन है।
नेक्स्ट हमारे पास एमसीक्यू नंबर नाइन है। The modified Euler's method is based on average of. जो मॉडिफाइड आइलर्स मेथड है वो किस पे बेस करता है? पॉइंट्स पे, स्ट्रेट लाइन पे, कॉर्ड पे या नन ऑफ these पे? तो आपके पास मॉडिफाइड आइलर्स मेथड एक पॉइंट पे बेस करता है, यानी कि ऑप्शन नंबर एक है करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट हमारे पास एमसीक्यू नंबर इलेवन है, root of b cube minus three b square plus two r. इस आ, ये जो आपके पास एक पॉलिनोमियल ही है एक किस्म की, आ, इसके रूट क्या होंगे? रियल होंगे, इमेजिनरी होंगे, रियल एंड इमेजिनरी या नन ऑफ these. तो इसके रूट आपके पास रियल होंगे, यानी कि ऑप्शन नंबर एक है करेक्ट ऑप्शन है। MCQ number eleven option number एक है करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट हमारे पास एमसीक्यू नंबर ट्वेल्व है, difference equation y n plus two plus three y n plus one plus y n equal किसके है? साइन ऑफ एन है। इस नॉन होमोजीनियस, होमोजीनियस या नन ऑफ these, मतलब ये कौन सी इक्वेशन है, ठीक है, आपने बताना है। तो ये आपके पास नॉन होमोजीनियस इक्वेशन है, यानी कि ऑप्शन नंबर एक है करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट हमारे पास एमसीक्यू नंबर थर्टीन है, सीरीज है आपके पास one plus z plus z square over two factorial plus up to so on is equal to, ये किसके इक्वल होगी? तो ये इक्वल होती है ई रेस पावर जी के, यानी कि ये एक्सपोनेंशियल फंक्शन की बेसिकली एक्सपेंशन है, ठीक है। तो ये आपके पास ई रेस पावर जी की सीरीज़ है, यानी कि MCQ number thirteen option number एक है करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट हमारे पास एमसीक्यू नंबर फोर्टीन है। एमसीक्यू नंबर फोर्टीन में हमने क्या करना है, find the first derivative of the function from the following data. आपने फर्स्ट डेरिवेटिव फाइंड करना है फंक्शन का, जो डाटा आपको गिवन है at x equals to two. तो आपने इस डाटा को जहाँ पे एक्स की वैल्यूज आपके पास one two three four five और वाई के answer sorry f of f of x basically y ही होता है, और इसके आंसर्स किस तरह से आ रहे हैं, जब एक्स इक्वल वन हो तो वाई वाई के वैल्यू यानी कि एफ ऑफ एक्स की वैल्यू आपके पास थ्री आ रही है, इसी तरह से ten twenty nine sixty six and one twenty seven. तो इस तरह से आपके पास ये गिवन डाटा है, तो आपने इसका फर्स्ट डेरिवेटिव फाइंड करना है और इसका जो फर्स्ट डेरिवेटिव होगा वो आपके पास क्या होगा, y prime of two equals to twelve, यानी कि ऑप्शन नंबर सी क्या होगा, करेक्ट ऑप्शन होगी, ठीक है। तो देखिए स्टूडेंट्स नेक्स्ट हमारे पास एमसीक्यू नंबर फिफ्टीन है, the general solution of y k plus four minus six y k plus three plus eleven y k plus two minus fourteen y k plus one plus eight y k equals to zero. आपने इसका जनरल सोल्यूशन फाइंड करना है। तो इसका जनरल सोल्यूशन बेसिकली इनमें से कोई भी नहीं है, यानी कि नन ऑफ these के ऑप्शन क्या है, बेस्ट ऑप्शन है, यानी कि MCQ number fifteen option number D क्या है, करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट हमारे पास एमसीक्यू नंबर सिक्सटीन है, the relationship between E and delta is, E और डेल्टा के दरमियान कौन सा रिलेशन है? ऑप्शन नंबर ए में बोला गया ई इक्वल है वन माइनस डेल्टा के, ई इक्वल है वन प्लस डेल्टा के, ई इक्वल है डेल्टा माइनस वन के, या नन ऑफ these. तो आपके पास ऑप्शन ई इक्वल है वन प्लस डेल्टा के, यानी कि ऑप्शन ऑप्शन नंबर बी क्या है करेक्ट ऑप्शन है। MCQ number sixteen option number B क्या है करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट हमारे पास एमसीक्यू नंबर सेवनटीन है, सपोज that आपने सपोज करना है कि E square minus five E plus six into y n equal किसके है, एन स्क्वायर माइनस वन के is the difference equation for the particular solution we will put. आपने क्या पुट करना है पर्टिकुलर सोल्यूशन के लिए, तो इनमें से आपने क्या पुट करना है, आपको क्या लगता है कि आप क्या पुट कर सकते हैं, तो आप पुट कर सकते हैं वाई एन इक्वल किसके है, C naught plus C one N plus C two N square, तो यानी कि ऑप्शन नंबर ए क्या है, करेक्ट ऑप्शन है। आपको कैसे पता चलेगा कि पर्टिकुलर सोल्यूशन के लिए आपने क्या पुट करना है, इसके लिए आप सबसे पहले ऑक्सिलरी इक्वेशन बनाएंगे और आप रूट फाइंड करेंगे, उसके बाद ही आप जो है पर्टिकुलर सोल्यूशन के लिए ये चीज़ जो है वो लेट करेंगे, ठीक है, इसको लेके चलेंगे यानी कि पर्टिकुलर सोल्यूशन फाइंड करने के लिए। नेक्स्ट हमारे पास एमसीक्यू नंबर एटीन है, y of x plus h equal है y of x plus h f of x y is referred as dash method. ये कौन सा मेथड है, मॉडिफाइड आइलर्स मेथड है, आइलर्स मेथड है, इम्प्रूव आइलर मेथड है या नन ऑफ these है। तो आपको पता है ये आपके पास आइलर्स मेथड है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी क्या है, करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट हमारे पास एमसीक्यू नंबर नाइनटीन है, आप पोलिनोमियल ऑफ द फॉर्म, आपके पास एक पोलिनोमियल है और किस फॉर्म में है, वाई इक्वल है ए एक्स की है plus b x plus c is का। ये कौन सी पोलिनोमियल है, फर्स्ट डिग्री इक्वेशन है, बाई क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, सेकंड डिग्री इक्वेशन है या नन ऑफ these है। तो ये बेसिकली आपके पास एक पोलिनोमियल है, सेकंड डिग्री इक्वेशन है बेसिकली, यानी कि ऑप्शन नंबर सी क्या है, करेक्ट ऑप्शन है। MCQ number nineteen option number C क्या है, करेक्ट ऑप्शन है। नेक्स्ट हमारे पास एमसीक्यू नंबर ट्वेंटी है, the error in the trapezoidal rule is of the order, किस ऑर्डर का एरर होता है ट्रेपेजॉइडल रूल में, एच स्क्वायर एच थ्री या नन ऑफ these. तो आपके पास एच स्क्वायर ऑर्डर का ट्रेपेजॉइडल रूल में एरर होता है। तो ये आपके पास ट्वेंटी एमसीक्यूज हमने डिस्कस की हैं BS 8th semester के, जो कि आप सबके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि BS 8th semester के एग्जाम्स होने वाले हैं, तो हमने Numerical Analysis 2 के MCQs डिस्कस किए हैं, जो कि जीसी यूनिवर्सिटी के ही MCQs हैं दो हज़ार इक्कीस के, ठीक है। दो हज़ार इक्कीस में ये पेपर हुआ था, जो कि एक्सटर्नल एग्जाम्स है। तो आपने क्या करना है, अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो का लाइक किया करें, अपना फीडबैक मस्त दें, आपका फीडबैक हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। और उसके अलावा अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको सारे के सारे पेपर्स के सोल्यूशन मिल सकें, जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये सारे के सारे पेपर्स का जो सोल्यूशन है ये हम स्टूडेंट की डिमांड पे अपलोड कर रहे होते हैं, ठीक है। तो हमें आपका फीडबैक और आपके लाइक की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। उसके अलावा आप सब स्टूडेंट्स को शेयर भी मस्त किया करें, ठीक है। ओके स्टूडेंट्स, अल्लाह हाफिज़।